हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel Sharma reasoning classes के अंदर। दोस्तों, आज भर्ती परीक्षाओं को लेकर के कुछ विद्यार्थी जो हैं वो धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। विद्यार्थियों का अनशन जो है वो जारी है, उसको लेकर के एक बहुत बड़ा अपडेट आया है जो कि मैं आपके साथ अभी साझा करने वाला हूँ। इसके अलावा दोस्तों, जो राजस्थान बेरोजगार महायुवा संघ के जो अध्यक्ष हैं उपेन यादव जी, उनका भी एक ट्वीट आया है। वो ट्वीट क्या है वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा जानकारियों से भरी हुई है, तो इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखना, बिल्कुल भी आप वीडियो को स्किप मत करना। अगर आप वीडियो को स्किप कर दोगे तो आप लोग इंपॉर्टेंट जानकारी को मिस कर दोगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक जरूर देखें। यहाँ पे आपको पता है जैसे कि अभी आरएएस मुख्य परीक्षा को लेकर के अपडेट आया था कि आरएएस की जो मुख्य परीक्षा है वो करवाई जाए, बट आज का ही ताज़ा अपडेट ये है, आज के ताज़ा अपडेट में ये बताया गया है, फर्स्ट इंडिया न्यूज़ राजस्थान का अपडेट है कि जयपुर आरएएस मुख्य परीक्षा स्थगित करने की मांग। यहाँ पे जैसे ही आरएएस मुख्य परीक्षा को लेकर के घोषणा हुई, उसे स्थगित करने की जो मांग है वो उठ गई, ठीक है ना। तो यहाँ पे है, मांगों को लेकर राजस्थान विश्वविद्यालय में चल रहा अनशन, दस छात्र बैठे अनशन में, तीन छात्रों की बिगड़ी तबीयत, तीनों को करवाया गया अस्पताल में भर्ती। छात्रों ने कहा जब तक मांगे पूरी नहीं होंगी तब तक अनशन रहेगा जारी। यानी कि ये चाहते हैं कि आरएएस की जो मुख्य परीक्षा है वो अभी थोड़े टाइम के लिए स्थगित कर दी जाए। इसका इन्होंने रीजन बिल्कुल भी क्लैरिफाई नहीं किया कि ऐसा ये क्यों चाहते हैं, बस इन्होंने धरना प्रदर्शन देना शुरू कर दिया है। <clears throat> ये लोग राजस्थान विश्वविद्यालय में अनशन कर रहे हैं। टोटल अनशन में दस स्टूडेंट बैठे थे, जिसके अंदर से तीन छात्रों की जो तबीयत है वो काफ़ी खराब हो गई थी, जिसके बाद इन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया। बट फिर भी ये जो है ये मान नहीं रहे हैं, ये कह रहे हैं कि जब तक हमारी मांगें पूरी नहीं होगी हम लोग अनशन जारी रखेंगे। तो ये तो अपडेट है आरएएस मुख्य परीक्षा को लेकर के। नेक्स्ट अपडेट की अगर अपने बात करें तो उपेन्द्र यादव जी का एक ट्वीट आया है। इनका ट्वीट क्या है, कहता है, इनका ट्वीट कहता है कि रीट भर्ती 2021 लेवल वन की कट ऑफ को लेकर लगातार अभ्यर्थी कॉल मैसेज कर रहे हैं। शिक्षा विभाग के अधिकारियों से बात हुई है, उन्होंने कहा कि अभी डीओआईटी से आवेदन का डाटा विभाग को प्राप्त नहीं हुआ है। डीओआईटी से सोमवार मंगलवार तक डाटा मिल सकता है। डाटा मिलने के बाद तीन चार दिन लगेंगे कट ऑफ निकालने में। यानी कि दोस्तों यहाँ पे उन्होंने बोला है कि जो रीट भर्ती 2021 का जो लेवल फर्स्ट था उसके अंदर जो लेवल फर्स्ट की जो कट ऑफ है वो बताई नहीं गई थी अभ्यर्थियों को। <clears throat> Cut off जानना चाहते हैं सभी अभ्यर्थी, इसको लेकर के इन्होंने अपडेट दिया है। इसको लेकर के इन्होंने क्या किया है, अधिकारियों से बात की है। तो अधिकारियों ने ये कहा है कि आपकी जो कट ऑफ है वो जब तक डीओआईटी से डाटा प्राप्त नहीं होगा तब तक कोई अपडेट आपको नहीं दी जाएगी। तो अब ये लोग वेट कर रहे हैं कि डीओआईटी से डाटा कब प्राप्त होगा। जैसे ही डाटा सोमवार या मंगलवार तक मिलने के चांसेस हैं, जैसे डाटा मिलेगा उसके तीन से चार दिन के बाद कट ऑफ निकाल के आपने सामने पेश कर देंगे, ठीक है ना। तो जो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के डाउट थे कि कट ऑफ निकालेंगे और कट ऑफ हमें पता लगनी चाहिए, तो वो बिल्कुल आपको पता लगेगी दोस्तों, ठीक है ना। तो ये थे आज के इंपॉर्टेंट अपडेट दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गए होंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, सभी लोगों तक शेयर कर देना, और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लेना। और कोई भी आपका डाउट या क्वेरी रहती है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो। इसके अलावा हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ने के लिए मेरा लिंक और आपका नंबर जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और अगर आप लोग गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल के ऊपर डिफरेंट टाइप की प्लेलिस्ट है, आप उन्हें जाकर के देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।